अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे बड़ी मज़ेदार और बहुत आसान चिकन और मटर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। पैन में वन फोर्थ कप कुकिंग ऑयल गर्म होने के बाद मैंने वन फोर टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा शामिल किया है। अब ज़ीरे को थोड़ा कड़कड़ा लेंगे। ज़ीरा कड़कड़ा लेने के बाद अब दरमियाना प्याज बारीक कटा हुआ शामिल करके प्याज को गोल्डन फ्राई कर लेना है। प्याज फ्राई होने के बाद थोड़ा पानी शामिल कर देना है ताकि प्याज मजीद फ्राई ना हो और इसी पानी में मसाला भी भुनकर तैयार हो जाए। डेढ़ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून धनिया पाउडर। ये तमाम मसाले शामिल करने के बाद मीडियम टू हाई फ्लेम पर मसाले को इतना भूनना है कि जितना पैन में पानी मौजूद है ये खुश्क हो जाए। मसाला डेढ़ से दो मिनट में भुनकर तैयार है। अब इसमें एक दरमियाना टमाटर चॉप किया हुआ शामिल करेंगे और ये हाफ़ कप पानी है, ये भी शामिल कर देंगे। अब क्या करेंगे, पैन को कवर करके मीडियम टू लो फ्लेम पर पानी खुश्क होने तक पकाएँगे और बीच बीच में चेक करते हुए चमचा चलाएँगे। इस तरह पानी डालकर टमाटर को गला लें तो मसाले में टमाटर शामिल करके बहुत ज़्यादा फिर हमें भुनाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा जी, देखें पानी खुश्क हो चुका है और आप देख सकते हैं टमाटर भी बिल्कुल मैश हो गए हैं। अब हमने क्या करना है कि इस तरह टमाटर को मज़ीद थोड़ा मैश करते हुए सिर्फ़ एक मिनट मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। मसाला बनकर तैयार है। अब इसमें ये वन फोर्थ कप दही शामिल करके अच्छी तरह मसाले में मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ये हाफ़ के जी चिकन शामिल करके चिकन को मसाले में इतना भूनना है कि चिकन का कलर चेंज हो जाए। ये एक कप मैंने मटर लिए हैं जो कि फ्रोज़न है, जिसको मैंने डिफ्रॉस्ट कर लिया था। आप मटर छीलने का और फ्रीज करने का तरीका ऊपर आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं। अच्छा जी, ये मैं एक कप पानी शामिल कर रही हूँ क्योंकि मैं सालन थोड़ा भुना भुना रख रही हूँ। अगर आपने ग्रेवी वाला सालन रखना है तो फिर आप डेढ़ से दो कप भी पानी शामिल कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर, पाँच से छः छोटी तीखी हरी मिर्चें। अब इन तमाम अज्जा को मिक्स करके पैन को कवर कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर तकरीबन 20 मिनट पकाएँगे और बीच बीच में चमचा चलाते हुए चेक करेंगे कि कहीं सालन लग ना जाए। ये हमारा बेहतरीन चिकन मटर का सालन बनकर तैयार है। अब इसे डिश आउट कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्त अहबाब में शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगली रेसिपी की वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।